पिछले काफी समय से चर्चा में बनी फिल्म ट्रिपल आर का जोरों शोरों से प्रमोशन चल रहा था, क्योंकि फिल्म को इस महीने रिलीज करना तय हुआ था। लेकिन कोरोना के बढ़ते मामले और थिएटर्स में दोबारा से ताले लगाए जाने के कारण फिल्म को स्थगित कर दिया गया है। ट्रिपल आर फिल्म का कुल बजट 400 करोड़ रुपए है, जिसे एक बड़े स्केल पर शूट किया गया है, इसलिए फिल्म को ओटीटी पर रिलीज नहीं किया जाएगा। फिल्म Postponed होने के बाद फिल्म मेकर्स के सामने एक और परेशानी आ खड़ी हुई है। तेलंगाना हाईकोर्ट में फिल्म अभिनेता RAmcharan और jr NTR की फिल्म ट्रिपल आर पर रोक लगाने की पीआईएल एक छात्र द्वारा दायर की गई है। याचिका RRR फिल्म के रिलीज के खिलाफ की गई है। इस फिल्म में jr NTR और RAmcharan अहम भूमिका में है। अब फिल्म RRR की रिलीज में एक रुकावट आ गई है। इस फिल्म को लेकर एक पीआईएल उच्च न्यायालय में दायर की गई है। इस फिल्म का निर्देशन एस S Rajamouli ने किया है। इस याचिका में छात्र का कहना है कि यह फिल्म इतिहास से छेड़छाड़ करती है, ये दो स्वतंत्र सेनानियों की बात करती है, इसलिए फिल्म के विरुद्ध सेंसर सर्टिफिकेट जारी नहीं किया जाए। इस केस को जज उज्जवल बयान की बेंच ने सुना है। इसके बाद उन्होंने कहा है कि यह पीआईएल है और इसकी सुनवाई चीफ जस्टिस की बेंच करेगी। इस बारे में अभी तक ट्रिपल आर की टीम ने कोई वक्तव्य जारी नहीं किया है। RAmcharan फिल्म में अल्लूरी सीतारामा राजू की भूमिका निभा रहे हैं, वहीं jr NTR फिल्म में कोमाराम भीम की भूमिका निभा रहे हैं। ओमिक्रॉन के बढ़ते मामले के चलते फिल्म की रिलीज को टाल दिया गया है। फिल्म RRR में अजय देवगन और आलिया भट्ट भी अहम भूमिका में नजर आएंगे। इस फिल्म के ट्रेलर को काफी पसंद किया गया था। फिल्म के लिए सभी ने कड़ी मेहनत की है। सभी इस फिल्म को लेकर उत्साहित है, लेकिन फिलहाल फिल्म में एक और अड़चन आ चुकी है, वो है ये पीआईएल। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।